नमस्कार दोस्तों, आज आपको बता दें कि इसके पहले जो वीडियो बनाए थे उसमें थोड़ा सा कट हो गया था, यानी पूरा नहीं हम दे पाए थे। और जिन्हों, जिन्होंने ये हमारे पास भेजा था EHT का जो डायग्राम, उन्होंने एक कमेंट भी किया था कि हमें जो है समझ में नहीं आया। तो हम आज उसी पे जो है इसको जो है पूरा वीडियो को भी क्लियर कर देंगे इसमें एच आउटपुट के बारे में। तो चलिए देखते हैं। यहाँ सबसे पहले हम आपको बता दें कि ये जैसे यहाँ पे देखें, ये जो उन्होंने यानी विनोद जी ने जो महाराष्ट्र से ये भेजे हैं EHT उनतीस इंच का जो प्रॉब्लम है उनका, ये देख लीजिए, ये उनका EHT है और ये जो हम बताए हैं यानी इसके पहले वाले वीडियो में आपको दिए हैं EHT के, वो सब इक्विवेलेंट ही है जितने नंबर आपको दिए हैं इसके पहले वाले वीडियो में उसके लिखे हैं नंबर। उन्होंने जो ये कमेंट करके कहा, यहाँ पे एक इनकी जो प्रॉब्लम आ रही है, लिखा लो बी, यानी पिन नंबर आठ उनको नहीं समझ में आया है। और बाकी हम उनको एक क्लियर कर दे रहे हैं कि कैसे कैसे इनको इस वाले EHT को इस जगह पे लगाना है। उसके लिए क्या करना है कि सबसे पहले ये काम करना है। यहाँ पे देख लीजिए, एक नंबर यहाँ से स्टार्ट होता है ऐसे, और एक नंबर इनका यहाँ से स्टार्ट होता है, यानी इस EHT को यहाँ पे लाएंगे या इस EHT को यहाँ पे ले जाएंगे। तो दोनों में क्या करना है कि अगर हमको इस EHT को यहाँ पे लगाना है तो इसके हिसाब से यहाँ पे जो है इसे मैनेज करना होगा। यानी जैसे यहाँ पे पिन नंबर एक योक कॉइल के लिए है, तो यहाँ पे देखिए ये जो है पिन नंबर एक यानी कलेक्टर से जुड़ा हुआ है ट्रांजिस्टर के। अब इसके लिए क्या करना होगा कि जब इस EHT को आप यहाँ पे लाइएगा तो इसके लिए आपको यहाँ से ऐसे कट कर देना है, यानी ये जो लाइन जा रही है यहाँ पे, अब ये हो गया कट, यानी फ्री हो गया। अब ये EHT जब यहाँ पे आएगी तो ये फ्री हो जाएगी योक कॉइल के लिए ये। अब दूसरा हुआ एच आउटपुट ट्रांजिस्टर का कलेक्टर, यानी पिन नंबर दो। अब यहाँ पे पिन नंबर दो क्या है, 140 इन हो रही है, यानी 110 जो पिन नंबर चार पे है, इसको भी कट करिए। अब आपको यहाँ पे देखिए ध्यान से, ये हो गया फ्री। ये पिन नंबर एक यानी यहाँ पे जो है इसका जो योक कॉइल के लिए है वो यहाँ पे आपको बता दें कि ये इस तरीके से होगा। ये खाली ऑप्शन छूटा रहता है, जैसे आप देखते होंगे CRT टीवी की जो किट आती है चाइनीज़, वहाँ पे ऐसे करके एक सॉकेट बना होता है और ऐसे करके, यानी इसी तरीके से इसमें ये कॉइल के मैचिंग के लिए जो है एक, दो, तीन, चार बने होते हैं। यानी कि अगर इसकी चौड़ाई कम ज़्यादा करनी है तो यहाँ पे हम लगाएंगे, अगर कम करना है तो यहाँ पे लगाएंगे। इस तरीके से जो है एक जो यूनिवर्सल हमारा कह लीजिए या चाइनीज़ किट जो आती है उसमें ऐसे ऐसे पॉइंट बने होते हैं। उस टाइप से इस I S T को इसलिए हम कॉमन में लिए हैं कि यहाँ पे अगर आप अपने टीवी के जो विड्थ है उसे आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि इसके भी प्रॉब्लम आते हैं, यानी ई एस टी मैच नहीं करती। अब यहाँ पे देखें, ये पिन नंबर एक देख लीजिए, यहाँ पे हमने कट किया जो पहले लगी थी, अब हमको इसको लगाना है। अब इसे हम खाली छोड़ देंगे। अब बचा ये हमारा एच आउटपुट ट्रांजिस्टर के कलेक्टर का, तो यहाँ पिन नंबर दो यानी यहाँ पे। अब इसको हमको क्या करना है, इस चीज़ को यहाँ पे ऐसे जोड़ देना है, यानी जब ये एस टी यहाँ पे आएगी तो इसे यहाँ से कट कर देना, यहाँ से ये आकर ऐसे यहाँ पे जुड़ जाएगी पिन नंबर दो पे। तो ये पिन नंबर दो क्या होगा, ये कलेक्टर पे चला जाएगा, यानी ये पिन नंबर दो कलेक्टर पे चला जाएगा। अब ये 140 वोल्ट यानी 110, तो यहाँ पिन नंबर चार पे देखें, पिन नंबर चार पे ये इन हो रहा है, ये सप्लाई ये 140 या 110 कह लीजिए, तो ये हमारी जो सप्लाई यहाँ पे इन हो रही है। अब इसके लिए क्या करना है, ये पिन नंबर चार यहाँ पे देखिए एक सौ पचासी वोल्ट बन रहा है, इस लाइन को भी कट करिए, यानी ये ट्रैक जो आ रही है इसे कट करिए। ये जब कट करिएगा तो एस टी फ्री हो जाएगी। अब क्या करना है, पिन नंबर चार, अब देख लीजिए यहाँ पे जो कट किए हैं इसे, अब इसको आप लेते आइए, ऐसे वायर से जोड़ दीजिए पिन नंबर चार। अब क्या हुआ, ये जो है सीधे पिन नंबर चार पे इन हो रही है और पिन नंबर दो से आउट हो रही है। अब देख लीजिए आपका एक ओपन है हो गया, यानी योक के लिए, ये हो गया योक के लिए, योक कॉइल जो है यहाँ से आप कम ज़्यादा करके इसके विड्थ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये पिन नंबर एक हो गया, ठीक। अब यहाँ पे बचा तीन, पिन नंबर तीन एन सी है, ये ऑलरेडी इसको भी खाली रहने देना है, यानी जब ज़रूरत होगी हमको योक कॉइल की जो विड्थ होगी और चौड़ाई अगर कम ज़्यादा करना होगा तभी हमको उस योक कॉइल का जो एक वायर है, एक तो ग्राउंड से उससे होगा और दूसरा जो है यहाँ पे जो जुड़ेगा यहाँ पे, चाहे यहाँ पे, चाहे यहाँ पे, चाहे कलेक्टर पे, जहाँ पे मैच करे एक वायर, उसको जो है आपको यहाँ पे ले लेना है। अब यहाँ पे देखिए तीन नंबर फ्री, यहाँ पे तीन नंबर फ्री। अब क्या बचा, चार नंबर हो गया, चार नंबर भी होगा, बचा पाँच नंबर। पाँच नंबर ई एफ सी है, ई एफ सी को ऐसे कट करिए, इसको भी, यानी ये जो लाइन जा रही है इसे भी कट करिए। अब ये पाँच नंबर फ्री हो गया। पाँच नंबर हमको फ्री चाहिए योग के लिए, यानी उसकी चौड़ाई को कम करने के लिए। पिन नंबर छः, पिन नंबर छः ऑलरेडी एन सी है। अब ये हमको जो है इतना क्लियर हो गया पिन नंबर छः तक ये। अब क्या बचता है, पिन नंबर टेन, जो कि जहाँ से सप्लाई पॉजिटिव हमारी जो है इनपुट की वन टेन इन हो रही है यहाँ पे। यहाँ पे ग्राउंड है ऑलरेडी इनका पहले से, इसको भी कट करिए। अब ये टेन नंबर फ्री हो गया। अब यहाँ पे क्या होगा, ये टेन नंबर पे एक सौ अस्सी बन रही है। एक सौ अस्सी इनका कहाँ बन रहा है, यहाँ पे। अब ये जो कट किए हैं तो इसको क्या करना है, ऐसे यहाँ से एक वायर लेकर ऐसे आकर जोड़ देना है। अब क्या होगा, पिन नंबर दस से ये एक सौ अस्सी सप्लाई इनकी बन जाएगी। अब देखिए फिर, फिर ये जो है इनका जो है नौ नंबर यहाँ पे ई एच टी यानी हीटर है, फिलामेंट, और यहाँ पे आठ नंबर है और यहाँ पे ए बी एल है। अब यहाँ पे क्या करना होगा, इसे कट करिए, इसको भी। अब ये हो गया नौ नंबर कट गया। अब यहाँ पे आठ नंबर ये एच टी जब यहाँ पे आएगी तो आठ नंबर हीटर है ना यहाँ पे, तो ये क्या करना है, यहाँ पे एल लो बी इसे कट करिए। अब देखिए इसका जो नौ नंबर है यानी हीटर और इसका नौ नंबर ए बी एल है। अब इसे ओपन रहने दें यहाँ, और ये जो है ये हीटर, हीटर हमको कहाँ पे लाना है, आठ नंबर पे। अब यहाँ से जो है इसे ऐसे जोड़ देना है। अभी आठ नंबर से ऐसे घूम के ये हीटर पे चला जाएगा, ठीक। अब उसके बाद ये जो आठ नंबर यहाँ हीटर का हो गया, इसके हिसाब से चल रहे हैं, और नौ नंबर ए बी एल है। अब ए बी एल यहाँ कहाँ पे है, यहाँ पे है, तो सात नंबर पे आउट हो रहा है ये भी, यहाँ से ए बी एल जो है कट कर दीजिए। अब ये ए बी एल का ये वाला पॉइंट या ऐसे लाकर यहाँ से नौ नंबर पे जोड़ देते हैं। अब देखिए नौ नंबर से ए बी एल हमारा यहाँ पे जुड़ जाएगा। अब क्या हुआ, ए बी एल नौ नंबर इस एच टी के हिसाब से। अब पिन नंबर सात, ये देखिए ये ग्राउंड है और यहाँ पे ग्राउंड था। अब यही ग्राउंड अगर आपको चाहे यहाँ पे डायरेक्ट कहीं से ग्राउंड ले सकते हैं जहाँ से नज़दीक हो, अगर नहीं ग्राउंड है तो यहाँ ये जो कट किए हैं आप इसे जो है लाकर यहाँ ग्राउंड कर दें।
ये आपका टोटल ओके हो गया। अब ये बचा A F C. A F C का जो मामला है, अब आप ए एफ सी जो है पाँच नंबर आप छोड़ेंगे तो ये भी योग योग का ही है पाँच नंबर और छः नंबर। अब ए एफ सी का जो ये पॉइंट जा रहा है यानी आई सी पे, तो यहाँ हमको जो है हीटर से एफ सी लेना है। तो ये क्या होगा, ये जो हीटर की सप्लाई आएगी ऐसे, यहाँ से जो एफ सी यानी जैसे ये हीटर जा रहा है, यहाँ से हमको एक रेजिस्टेंस लगाना है यानी मैचिंग के लिए। और ए एफ सी को मैच कराने के लिए दो तरीके अपना सकते हैं। एक डिवाइडर सर्किट के द्वारा भी जो है इसे आप ले सकते हैं और पी एफ से भी जो है इसे मैचिंग करा सकते हैं। यानी ये कि ऑटोमेटिक फ्लाईबैक कंट्रोल है। और ये पल्स जो है इसके ना मिलने से ये साइड में जो है खड़ा मतलब काला पट्टा आता है या ए एफ सी प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ ये हो गया वन के रेजिस्टेंस और ये हो गया फोर के सेवन पी एफ। अब यहाँ से आपको जो है ये, ये पॉइंट जो है ऐसे फिलामेंट से जोड़ देना, जिसमें भी अगर ए एफ सी पॉइंट ना हो उसे आप फिलामेंट से भी बना सकते हैं, और नहीं तो आप इससे मिलता जुलता कोई भी एस टी इस तरीके से जैसे हम बताए हैं आप लगा सकते हैं। ये अब ये आप जो पाँच नंबर से कट किए हैं तो तुरंत एफ सी को यहाँ पे लाकर ऐसे एक रेजिस्टेंस और पी एफ के द्वारा लगा सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि अगर आपको ये भी मैच नहीं हो रहा तो यहाँ से इस फिलामेंट के द्वारा आप यहाँ से वन के रेजिस्टेंस से लेकर टेन के रेजिस्टेंस तक लगा के, जैसे टेन के टेन के यहाँ पे करके जो है ऐसे डिवाइडर सर्किट के द्वारा बनाया जाता है। यानी जब यहाँ पे ये हीटर की सप्लाई यानी वोल्टेज कम होता है, फाइव वोल्ट के आसपास होता है एसी, और अदर से जब लिया जाता है तो यहाँ पे सात आठ वोल्ट करीब होते हैं, तो उस हिसाब से यहाँ की ये रेजिस्टेंस की वैल्यू भी अलग-अलग हो जाती है। लेकिन डिवाइडर सर्किट के द्वारा आप जो है यहाँ से बना सकते हैं। दूसरा कंडीशन ये है कि आप यहाँ पे एक जीनर लगा दें 8.2 ग्राउंड कर दें इसके एनोड को 8.2 वोल्ट जीनर। अब आप यहाँ से जो है ऐसे भी इसको मैच करा सकते हैं, इस तरीके से भी। मतलब आपको जो भी प्रॉब्लम होगी, इसका जो फॉल्ट आएगा, आपको खड़ा पट्टा आएगा काला, तो उस हिसाब से कम ज़्यादा वैल्यू करके आप मैच करा सकते हैं, नहीं तो आपका वन के और इससे जो है इसकी मैचिंग हो जाएगी पीएफ से, जहाँ तक है। नहीं थोड़ा सा प्रॉब्लम के लिए आपको इसको थोड़ा मैच कराना पड़ेगा। और अगर आप नहीं मैच कराना चाहते तो कोई भी एस टी आप इससे टैली कर लें, जैसे हम आपको बताए हैं। और उसको टैली करने का जो सबसे आसान तरीका होता है कि यहाँ पे पीसीबी पे लिखा होता है। अब यहाँ पे आपका जैसे लो बी लो बी का जो यानी प्रॉब्लम है, इसमें आपको ट्रेस आउट करना पड़ेगा कि ये कहाँ गया है, क्योंकि मेरे पास सर्किट आप भेजे नहीं, नहीं तो मैं देख के बता सकता था। तो उसके लिए आप देखें कि ये कहाँ गया है। बाकी आपका सारा मामला ओके हो गया, एस टी भी बन जाएगी, फिलामेंट भी जल जाएगा, वोल्टेज भी हो जाएगा, जो कुछ होगा स्क्रीन पे आएगा। बचेगा इसका मामला तो यहाँ पे देख सकते हैं किसी आईसी पे गया है, ट्रांजिस्टर पे गया है, कहाँ किस लिए गया है। उसके अनुसार अगर आपको कोई एक्सिलरी सप्लाई की भी ज़रूरत पड़ती है तो ये एस टी के कोर पे एक पतला सा वायर कॉपर का थोड़ा सा वहाँ अगर मालूम हो कितने वोल्टेज वहाँ पे हैं तो आप उस हिसाब से उस कोर पे उस वायर को लपेट के और एक वायर ग्राउंड करके दूसरा जो है आउटपुट के रूप में जितना वोल्टेज आपको चाहिए उतने टर्न वहाँ पे लपेट के आप ले सकते हैं। इसके लिए आपको थोड़ा सा माइंड वहाँ पे लेना पड़ेगा, माइंड का काम। तो यहाँ पे आपको बता दें कि ये जो हम इसकी लगाने का जो सिस्टम बताए हैं, ये इसलिए बताए हैं क्योंकि देखिए कोई भी CRT tv है, Colour tv, तो उसमें जो स्विचिंग होती है यानी इस एच आउटपुट की, वो 15625 साइकिल की होती है, यानी इसकी जो ड्यूटी साइकिल होती है वो 15625 ही होती है। तो सबका ही ये सेम ही फ्रिक्वेंसी पे ये जो ड्राइव होता है ट्रांजिस्टर, और इसका जो आउटपुट मिलता है यानी लास्ट नोड पे जो भी सप्लाई जाती है इसी के अनुसार ही बनता है, वो भी फिक्स होता है। और वन टेन हमारी जो सप्लाई 120 या 110 वोल्ट जो इन होती है वो भी लगभग लगभग सब में 10 वोल्ट का डिफरेंस होता है, सेम होता है। और दूसरी बात है कि उनतीस इंची और 21 इंची में जो थोड़ा सा अंतर है वो उसके आउटपुट यानी जो उसकी आउटपुट है अधिक होती है एम्पियर, तो इसलिए थोड़ा इसका कोर एरिया मोटा होता थोड़ा सा। और आप 21 इंच के एस टी को भी जो है यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं, थोड़ा सा डिफरेंस होगा, बाकी कोई अंतर नहीं आएगा, मैं यूज कर चुका हूँ। और दूसरी बात यह है कि इसमें जो मान लीजिए हमारा नॉर्मल चाइनीज़ किट है और उसे उनतीस इंच में लगाना है, तो उसमें जो अंतर किया जाता है, एक तो एस टी के कोर का हो गया यानी थोड़ा सा बड़ा होता है। दूसरी बात यह है कि यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर लगते हैं, अगर उसमें अट्ठारह जीरो तीन डी लगा है तो यहाँ पे आपको दो ट्रांजिस्टर बता दें, ये अड़सठ दस ए, अड़सठ दस डी, ये वैसे कई टेक्नीशियन सबको मालूम होगा, ये सबसे अधिक एम्पियर और अधिक वाटेज के होने की वजह से ये भी कॉमन रूप से यूज किया जाता है, यानी स्लिम में भी यूज कर सकते हैं और इसमें भी यूज कर सकते हैं आप। ये और डी अलग-अलग होते हैं। सैमसंग के टीवियों में भी देखा गया है कि ये इस ट्रांजिस्टर को यूज किए हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ड्यूटी साइकिल लगभग एक है तो हमारा जो प्राइमरी है वो सेम वर्क करेगा, बाकी जो सेकेंडरी में आउट होने वाला आउटपुट है या फीडबैक है उसे हमको थोड़ा देखना है। किसी किसी वर्टिकल की सप्लाई एस टी से ही ली गई है, तो एस टी से अगर वर्टिकल सप्लाई ली गई है तो उसमें वर्टिकल के लिए हमको देखना पड़ेगा कि कौन सी आईसी लगी है और उस वो आईसी जो है कितने वोल्ट पर वर्क करती है। इतना आप क्लियर करेंगे तो इस हिसाब से एस टी की मैचिंग कर सकते हैं। आशा है कि आपको पसंद, अरे सॉरी, आशा है कि आपको जो है ये समझ में आ गया होगा। और आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसमें ए बी एल के बारे में भी बताएंगे और, और भी जो इसके बचे हुए वो हैं सिस्टम, उसको भी जो है हम आपको बताएंगे कि कैसे कैसे हमारा वर्टिकल और उसके सिस्टम को भी हम अलग से मैनेज कर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही।